हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G forty two Android mobile phone में आप अपने hotspot का पासवर्ड चेंज कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखिए। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको जो है नेटवर्क एंड इंटरनेट का ये ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग पेज में, इसे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अगले पेज में hotspot एंड थिएटरिंग का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अगले पेज में वाईफाई hotspot का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अगले पेज में वाईफाई hotspot के इस पेज में आपको hotspot password का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद ये hotspot password का एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपका पहले से जो भी पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है उसे आपको कट कर देना है। ठीक है, कट कर देंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड कम से कम आपका एट डिजिट का होना चाहिए, ठीक है, आठ अंकों का, तो उससे ज़्यादा का भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर मैं रैंडमली जो है वन से लेके एट तक की काउंटिंग यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, फिर इसके बाद मैं इसे ओके कर देता हूँ। अब हम चेक कर लेते हैं हमारा hotspot का पासवर्ड वो चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, अब हम दोबारा सेलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं मेरा यही पासवर्ड जो मैंने सेट किया था वो यहाँ पर ये यही का बिल्कुल वही ये पासवर्ड है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आप इस तरीके से hotspot का पासवर्ड आप चेंज कर सकते हैं अपने Motorola G forty two Android mobile phone में। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। आपको करना क्या है कि सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो सबसे ऊपर जो है सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन नजर आएगा। सर्च सेटिंग पर आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है hotspot password. ठीक है, hotspot password आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो नीचे ऑप्शन आ जाएगा एक hotspot password का। ठीक है, जब ये ऑप्शन नीचे की साइड में शो होने लगेगा hotspot password का, आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। ठीक है, तो ये मैंने एक शॉर्टकट तरीका बताया इस सेटिंग को ढूंढने का। ठीक है, आपके Motorola G forty two Android mobile phone में।